गुट इवनिंग फ्रेंट्स स्वागत है आप सब का एक बर फिर से साहिन सचें विलॉग्स अमारे यूट्यूब चैनल पर और बिगी क्रिकेट इंस्टाग्रम एकाउंट पर बिगी डोड क्रिकेट भी हमारे इस्टाग्रम एकाउंट है जाहिंदु वालियाक्रिकट केडम खतरनाक प्लेयर के प्रोफाइल पे बने हैं यह उस प्लेयर के प्रोफाइल पे बने हैं जो अभी वर्ल्ड कप में छक्के चुड़ाये हुआ हैं सभी टीमों के सभी टीमें वैसे तो इंडिया के हर प्लेयर से इस टाइम पे हर टीम का हर प्लेयर धबरा रहा है बट यह जो सब्सक्राइब नहीं करूंगा और एक से बढ़के कातिल बैट्स हैं सभी बैट्स ग्रेड वन और ग्रेड वन प्लस की कैटेगरी में अगर कोई भी बैट आज की डेट में आप देखोगे और आप उनके स्पेट देखोगे ग्रेंज देखोगे तो आप खुद आइडिया लगा लोगे कि अगर हम किसी ब्रैंट से कंपेर करेंगे तो उनका एक्चल वैल्यू क्या प्राइस क्या होना चलिए मैं प्राइस डिस् प्लेन रखने का मकसद यह है कि ताकि आपको यह भी पता हो कि इसके उपर कोई स्टिकर के पीछे कोई दाग दबा तो नहीं है ग्रेंज काउंट करता हूं वान टू थ्री फोर फाइस सेवन एट एट स्ट्रेट ग्रेंज आप देख सकते हैं फ्लैट टो है विरात्कोली फ यह इसका स्पाइन मीट से भरा हुआ है बिल्कुल भी कॉनकेविंग नहीं है आप यह दिखिए या बहुत माइनर सी कॉनकेविंग है अगर मैं बैट के स्पेक्स की बाद करूं तो शोल्डर बहुत है यह सिक्स्टीन एम प्लस है एग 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 फॉर्टी फॉर्टी टू के बीच में हमने हमने इसको रखा है स्पाइन सिक्स्टी फाइव टू सिक्स्टी सेवन में के क्रीब है इस बैट का वेट ट्वेव हंडेड ग्राम के आसपास है अगर हम पंच दिखाएं आपको तो आप डिसाइड करो आपको पंच कैसा लगा साउंड सुन रहे हैं बिल्कुल भी मैं जोल नहीं दे रहा हूं और अभी तो बैट में आप नॉकिंग भी करोगे यह देखो यहां पर इस पर्टिकलर एरिया में मैं नॉक ले रहा हूं पंच ले रहा हूं यह देखे सो अगर आप इस बैट से कहीं पर भी हिट कर लोगे चाहे वो टो एरिया है मिडल एरिया है यह थोड़ा अपर एरिया बॉल बहुत दूर तक जाएगी बाउंडरी बहुत इसली क्रॉस कर जाएगी सेमी राउंड हैंडल इसका हमने इस बैट में रखवाया है तो अगर पर दोबहां कर सकते हैं मुझे सेम प्रोफाइल है प्रोफाइल देखिए आप सिमिलर मैं अगर शोल्डर से शुरू हो जाओं तो शोल्डर बहुत लिए कहीं से भी वेट को काटने का या इसको वीक करने का नहीं किया गया है कहीं से बैट को चाहें आप यहां से इस साइट से देख लीजिए कहीं को दागदब्बा नहीं अब बैट को फेस से दिखाता हूं लुक एट दा ग्रेंज यह ग्रेट वन प्लस प्लस की कैटेगरी का बैट है अब ग्रेंज आम शोर विजिबल होंगी क्लियरली उसे जूम करके दिखा सकते हैं आप क्लोज निट ग् प्रेंज के बीच में है सेमी ओवल हैंडल में बैट है पंच को वह वाव देख रहे हो आप सोचो की बैट कहा जाएगा तीसरा बैट त्पिकल सेंग प्रोफाइल जराब को लिए प्रुफाइल सेंग शोल्डर देखिए आप बहुत हैं यहां से देखिए आप मेंड अच् बैट को श्रड नहीं किया गया वेट को और सेम स्पाइन एरिया पांच में दिखाऊंगा सबका प्रोफाइल से मोगा वेट बैलेंस से मोगा पिकप आपको लाइट फील होगा बैट का और मीट से भरेंगों बैट है यह देखिए अब बैट का फेज दिखिए ग्रेंज द नहीं है अब देखिए ग्रेट वन का बैट है यह दिखिए मुझे इशारा हुआ है कि बैट द्वारा से दिखाओ इसलिए दिखा रहा हूं और जो मैं बॉल भी यूज़ कर रहा हूं अगर आप दों करके दिखाएंगे तो यह हमारी अपने बॉल है यह ऑल्मोस्ट इस ब से कितनी बॉल यूज़ हो चुकी होगी है और तब भी यह बॉल प्रिफ्टी ओवर थी बॉल खेल चुकी थी यह देखिए अगला बैट अगें सेम प्रॉफाइल सब कुछ सेम है स्पाइन देखिए माउंटिन की तरह उठावा है भरावा है यहां से देखिए यहां स्टक देखिए बिल्कुल आपको मीट का एहसास होगा इसमें और अब आप बैट का फेज देखिए दोस्तों ग्रेंज देखिए आप मैं किसी भी ब्रैंड के बैट के मॉडल नेम का नाम नहीं लूँगा बट मैं यह गैरंटी दे रहूं कि यह टॉप मोस्ट ग्रे कई पर भी पंच लेलो आप बैट का पंच बहुत प्यारा आए लेगा लास्ट बैट नौट दे लीस्ट यह देखिए यह बैट 11 80 85 ग्रैंज के आसपास है अगें बहुत प्यारा भरा हुए बैट है स्पाइन इसका हलका से है थोड़ा सा कम है बट राउंड 63-65 के बीच में होगा है यह बहुत माइनर सी कौन के विंग है बहुत जादा नहीं है और आप ग्रेंज देखिए बैट में अब आप लूक अट दा ग्रेंज जो है देखिए बैट का कितना प्यारा है जो कि देख रहे हैं दोस्तों कितना प्यारा पंच है तो पाँच मैंने यह रिव्यु किया है तिपिकल विराथपोली प्रोफाइल दोस्तों या यूं समझ दीजें कि उन्हें के लिए बने थे और वैट्स हम जुगाड कर लिया तो अगर आप यह बैट्स लेना चाहते हैं मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप मुझे कॉल करें और यह बैट्स आप और कर सकते हैं वर्ल्ड वाइड शिपिंग हम लोग करते हैं नॉकिंग हमारी इन हाउस मैनुवल होती है हम लोग मशीन से नॉकिंग प्रमोट या रिकॉमेंट नहीं करते हैं मिलेंगे अगली वीडियो में तिल देन पुर्दायों शांती थैंक्यू सो मच